ओम शांति। 20 दिसंबर विदेशी लोग मधुबन में आए हुए हैं। अव्यक्त बाप दादा उनसे मिलने आए। उन्हें देखकर बाबा सेवाओं के बारे में बहुत गुह्य बातें कह रहे हैं। थोड़ा सा मैं आप सबको बता दूं तो आपको स्पष्ट हो जाए। तो उन दिनों विदेशों में ये था कि अपना ज्ञान थोड़ा छुपाओ थोड़ा दो, भगवान कौन है ये ना बताओ, केवल राजयोग सिखाओ, शांति की बात करो, बाकी नहीं। इस चीज को देखते हुए बाबा बहुत गहरी बात शुरू की कि बाप दादा जो हाईएस्ट अथॉरिटी है अपने सत बच्चों को देख रहे हैं जो सत्य मार्ग पे चल रहे हैं। तुम्हारे पास सत्य ज्ञान की अथॉरिटी है। इस अथॉरिटी के साथ स्नेह भी होना चाहिए, अथॉरिटी के साथ नम्रता और निरंकारिता भी होनी चाहिए। तो बाबा सत्य की बड़ी महिमा कर रहे हैं कि देखो सत्यम शिवम सुंदरम, भगवान के लिए भी पहले सत्य, गॉड इज ट्रुथ, यही कहते हैं, सत्य ही भगवान है। सत्य चित आनंद स्वरूप आत्मा के लिए, परमात्मा के लिए आनंद का सागर। सत्य के दो अर्थ, सत्य भी और अविनाशी भी। सत्य हमेशा अविनाशी होता है, दो प्लस दो चार, ये अविनाशी है, इसको कोई चेंज नहीं कर पाएगा। जब किसी की अर्थी उठती है तब भी सत्य नाम ये बुलवाते हैं। सच तो बीठो नाच, जो सत्य है वो खुशी में नाचता रहेगा, न वो घबराएगा, न उलझन में आएगा, न परेशान होगा, निर्भय रहेगा। सत्य में शक्ति है, भले ही कलयुग का अंत है, झूठी दुनिया है, लेकिन फिर भी विजय सत्य की होती है, सत्य का प्रभाव रहता है, सत्य में एक अथॉरिटी होती है। लेकिन एक विशेष बात अब बाबा कह रहे हैं, बीज है बाप। बीज भले ही गुप्त रखा जाता है, मिट्टी के अंदर रखा जाता है, लेकिन बीज सदा ही मिट्टी में रहे, उसका पौधा वृक्ष बने ही नहीं, फल फूल आए ही नहीं, ये भी तो ठीक नहीं है। तो बीज जो बाप है उसको अब तक गुप्त रखा, लेकिन अब उसे प्रत्यक्ष करो अथॉरिटी के साथ। तुम्हारे पास अनुभवों की अथॉरिटी भी है, सत्य ज्ञान की भी अथॉरिटी है, अब स्नेह की अथॉरिटी, तो स्नेह भी साथ साथ हो। वीआईपीज को लाते थे विदेशी लोग, तो यहाँ लाते थे तो उन्हें ज्ञान नहीं सुनाते थे, केवल उन्हें लगता था बहुत अच्छा है, अच्छा वातावरण है, यहाँ सबके चेहरों पे मुस्कान है, अच्छा अच्छा कहते थे। लेकिन बाबा उन सबको प्रेरणा दे रहे हैं कि अच्छा अच्छा नहीं, उन्हें लगे नया ज्ञान है और इससे नई दुनिया आएगी। ज्ञान के बीज उसमें डालो, बीज को छुपाओ नहीं।
ऐसे नहीं भगवान कौन है, मुस्लिम्स ये नहीं मानते, क्रिश्चियन ये नहीं मानते, बुद्धिस्ट ये नहीं मानते, ये सब नहीं। सत्य ज्ञान अथॉरिटी के साथ दो। ब्रह्मा बाबा का उदाहरण दिया बाबा ने। देखो ब्रह्मा बाबा शुरू से ही अनुभवों की अथॉरिटी, सत्य ज्ञान की अथॉरिटी में थे, इसलिए निर्भय थे। मुरली में आप सुनेंगे जब ब्रह्मा बाबा बोलते हैं तो बहुत प्यार से बच्चे बच्चे भी कहते हैं, प्यार भी बहुत देते हैं, लेकिन अथॉरिटी से बात भी कहते हैं। कोई गलती करता है उसको अथॉरिटी से समझाते भी हैं, ज्ञान पूरा अथॉरिटी से देते हैं, ये नहीं ज्ञान को छुपा लेते हैं। ऐसे ही तुम्हें भी फॉलो फादर करना है तो विदेशों में भी और भारत में तो देते ही हैं, लेकिन विदेशों में विशेष इस सत्य ज्ञान को प्रत्यक्ष करो, क्योंकि वहां ये कोई कहता ही नहीं था कि भगवान आकर कार्य कर रहा है, भगवान ये है, वो हमारा गॉड फादर है, ये सब छुपा दिया गया था। तो बाबा ने कहा तुम ज्ञान ऐसे दो उन्हें ऐसा ना लगे इनमें बड़ा अभिमान है, ये सोचते हैं हम ही सत्य हैं। नम्रता पूरी झलकती हो, लेकिन अगर अनुभवों की अथॉरिटी साथ होगी तो तुम्हारी नम्रता के जो बोल होंगे, स्नेह के बोल होंगे, उसका इफेक्ट दूसरों पर पूरा पूरा पड़ेगा। फिर वो सभी आए हैं तो बाबा कह रहे हैं आप सब भी सरेंडर हो। बाबा के बच्चे बन गए। कोई क्रिश्चियन कुमारी, बौद्ध कुमार, बुद्ध कुमारी ऐसा तो नहीं कहते, क्योंकि बौद्ध धर्म की बहनें भी बहुत ज्ञान में आई। सब ब्रह्मा कुमारी हो, सबने ज्ञान को स्वीकार कर लिया तो तुम सभी भी समर्पित हो गए। जो आते हैं उन्हें संपर्क में लाते हो, लेकिन संबंध में लाओ, फिर संबंध में लाते लाते समर्पित कराओ। समर्पित का अर्थ बाबा बता रहे हैं कि वो ये कहें बाबा ने जो ज्ञान दिया वही सत्य है, यही सत्य है। ये होगा समर्पण, यानी बुद्धि को समर्पित कर दिया, मेरा बाबा, ये उनके पूरे ख्यालों में आ जाए। तो बाबा विदेशियों की बहुत महिमा भी कर रहे हैं कि देखो अब तक युक्ति से समझाते समझाते यहाँ तक पहुँच गए, बहुत बाबा के बच्चे बन गए, बहुत सेंटर्स भी खुल गए हैं, लेकिन अब विधि को चेंज करो। भगवान कौन है, वो आकर कार्य कर रहा है, ये बात भी अब लोगों को स्पष्ट करो। और हमने देखा कि तब से ये बात भी स्पष्ट की जाने लगी, विशेष रूप से दादी जान की गई, और ये सब बातें बहुत ज़्यादा सब में फैलने लगी। तो ये बात ज्ञान देने से सेवा की वृद्धि बहुत ज़्यादा हुई। पहले जरा डरते डरते ज्ञान देते थे, क्रिश्चियन हैं, इनकी ये मान्यता है, इनको बुरा ना लग जाए। फिर अथॉरिटी से देने लगे तो सब उसको स्वीकार करने लगे। तो बाबा हम सबको भी ये शिक्षा देते हैं, कि अथॉरिटी से ज्ञान दो, पर उसमें अभिमान दिखाई ना दे, उसमें तुम्हारा स्नेह और नम्रता दिखाई दे। तो बाबा उनकी सेवाओं की वृद्धि की सराहना भी कर रहे हैं, उन्हें बधाई भी दे रहे थे और बहुत सारी अच्छी अच्छी बातें सुनाई कि देखो कैसे तुम पहले त्रिमूर्ति का चित्र विदेशों में नहीं रखते थे, समझाते भी नहीं थे, अब समझाने लगे तो सब समझने लगे हैं। तो हम सभी ये सीखते हैं कि अथॉरिटी, स्नेह, नम्रता सब साथ साथ चलें। वरदान है मन का मौन रखते हुए सेवा की नई इन्वेंशन निकालो, इस सिद्धि को प्राप्त करो। मन का मौन, बाबा ने एक बहुत अच्छा उदाहरण दिया। शुरू में, यज्ञ के शुरू में मौन बहुत रखते थे तो मुख से नहीं बोलते थे, तो समय बहुत बचता था सबका, सब काम फटाफट होते थे और समय बचता था योग के लिए। ऐसे ही बाबा कहते मन का मौन अर्थात मन को व्यर्थ से मुक्त रखो, तो नई नई इन्वेंशंस टच होंगी बुद्धि में, व्यर्थ समाप्त होगा और सेवा की बहुत अच्छी वृद्धि हो जाएगी। स्लोगन है, स्वयं को समर्पित भाव में रखो तो सर्व के सहयोग भी तुम्हारे आगे समर्पित हो जाएंगे। आज संडे है, तीसरा संडे और इंटरनेशनल योगा डे है। हम अभ्यास करेंगे, अपने लाइट हाउस माइट हाउस स्वरूप में रहेंगे। मैं फरिश्ता लाइट हाउस माइट हाउस हूँ, मेरे अंग अंग से किरणें फैल रही हैं और बाबा कंबाइंड है, छत्र छाया है, मेरा साथी है। इस नशे में भी रहेंगे और इस अभ्यास को भी करेंगे, सारा दिन भी बीच बीच में करेंगे और शाम को बैठकर भी संसार को लाइट और माइट की किरणें देंगे। ओम शांति।
To watch Peace of Mind channel videos on YouTube, subscribe us on youtube.com slash TV Peace of Mind. Just a click for a peaceful life.